हे एवरीवन, चलिए आज बनाते हैं gond ke laddu. gond ke laddu के कई सारे फ़ायदे हैं। ठंड में आप ज़रूर इस तरह के लड्डू बना के आप खा सकते हैं। जैसे आपको अगर घुटने में दर्द है, कमर में दर्द है, कुछ भी जैसे बॉडी पेन कुछ है तो आप इस तरह के लड्डू आप एक एक ठो बना के आप खाएंगे तो बहुत ही आपको फ़ायदा मिलेगा। जिसमें मैंने लिया है गोंद, अलसी, तिल और मैं ले रही हूँ मखाना। चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। मैंने कढ़ाई गरम कर ली हूँ, उसमें मैं डाल रही हूँ मखाना। मखाने को अच्छा सा फ्राई कर लेंगे। फ्राई करके इसे मैं निकाल दूँगी। लो टू मीडियम फ्लेम करके इसे अच्छा सा फ्राई करेंगे मखाने को। मखाने के तो कई सारे फ़ायदे हैं, आप लोग खुद ही जानते होंगे कि मखाने के कितने सारे फ़ायदे हैं। अब देखिए मखाना अच्छा से फ्राई हो रहा है। जैसे मैं इसे अगर तोड़ूँ तो अच्छा से क्रंची सा टूटने लगे, इतना इसे फ्राई करना है। उसे निकाल देंगे। अब मैं इसमें ले रही हूँ कढ़ाई में सोंठ और मैं लूँगी अलसी। इसे भी अच्छा से भून लेंगे। सोंठ को फिर कूट के, दरदरा कूट के उसे अच्छे से मिक्सी में मैं पाउडर बना लूँगी। इसे सबको मैं सूखा फ्राई कर रही हूँ। आप चाहे तो देसी घी में फ्राई कर सकते हैं। मैं अभी इसे सूखा फ्राई कर रही हूँ सबको। सबको अच्छे से फ्राई करके मैं निकाल ली हूँ अलसी और सोंठ को। अब मैं ले रही हूँ मूँगफली दाना। पीनट्स को मैं इसे अच्छा सा फ्राई कर लूँगी। इसे भून के मैं निकाल दी हूँ। इस लड्डू में मैं ड्राई फ्रूट यूज़ नहीं कर रही हूँ। मैंने और भी एक रेसिपी आप लोग को शेयर की हूँ, laddu ki recipe, वो भी बिल्कुल ड्राई फ्रूट से और बिल्कुल ठंड के लिए हिसाब से वो बना हुआ लड्डू है। आप उसे भी एक बार जाके देख सकते हैं। उसमें बहुत सारे फ़ायदे हैं, बहुत सारी चीज़ें मैंने उसमें ऐड की हैं। अब मैं ले रही हूँ तिल। तिल आप कोई सा भी ले सकते हैं, काला सफ़ेद जो आपको पसंद हो, या दोनों मिक्स करके भी आप तिल लेके उसे मैं अच्छे से फ्राई कर ली हूँ। तिल फ्राई करके मैं निकाल दी हूँ। अब मैं ले रही हूँ देसी घी। अब देसी घी ली हूँ। देसी घी में मैं फ्राई कर रही हूँ गोंद को। गोंद डाल के इसे अच्छा से फ्राई करना जब तक कि अच्छा से चटकने ना लगे। जब अच्छा से चटक जाए तो समझ आइए गोंद की अच्छे से फ्राई हो गई। तो ये गोंद के भी कई सारे फ़ायदे हैं, बहुत ही अच्छी चीज़ है गोंद भी। अब गोंद की लड्डू है तो इसमें हम लोग गोंद को अच्छे से फ्राई करके इसे निकाल देंगे। अच्छा से जब तक ये फ्राई हो गया पूरा, देखिए घी भी ऑब्जर्व कर चुका है। मैं बहुत ज़्यादा घी नहीं डाली हूँ, जितना गोंद सोख सके उतना घी मैंने इसमें ऐड किया है। आप घी की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा घी खाना पसंद हो तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अब मैं और थोड़ा सा घी ले रही हूँ। इसमें मैं ले रही हूँ बेसन। बेसन मैंने लिया है इसमें 250 ग्राम, मतलब 250 ग्राम मैंने इसमें बेसन लिया है। आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्वांटिटी अपने हिसाब से। आपको ज़्यादा बनाना हो तो आप इसमें ज़्यादा ड्राई फ्रूट, ज़्यादा सब सामान को आप डबल कर सकते हैं। अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे मैं बेसन को भी अच्छा सा भून लूँगी सुनहरा होने तक। तब तक इसे भूनेंगे कि जब तक इसमें सौंधा सौंधा खुशबू आना आने लग जाए बेसन की, तब तक बेसन को अच्छे से भूनेंगे।
बेसन भी अच्छा से भुन चुका है, आप देख सकते हैं। फ्लेम को मैंने अभी ऑफ़ कर दिया क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म है। आप अपने हिसाब से देखते हुए फ्लेम को आप बेसन को फ्राई करेंगे। बेसन को मैंने फ्राई करके रख दी हूँ। अब एक मिक्सी का जार ले रही जिसमें मैंने मखाना लिया है, तिल, पीनट्स, ये गोंद जो हम लोगों ने फ्राई किया था वो और तिल, सबको डाल के मैं इसे हल्का सा पल्स मोड पे इसे चला दूँगी। बिल्कुल इसे महीन बारीक नहीं करना है, पल्स मोड पे इसे मिक्सी को ऑन ऑफ़ करके इसे मैं अच्छा सा क्रश कर ली हूँ। अब जो बेसन है उसे हम लोग निकाल देंगे। बेसन भी थोड़ा सा ठंडा हो गया है, उसे साइड में रख देंगे। अब मैं ले रही हूँ गुड़। गुड़ मैंने लिया है डेढ़ सौ ग्राम मैं गुड़ को ले रही हूँ। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं मीठा। इसकी एक तार की चाशनी बनाएंगे। मैंने डेढ़ सौ ग्राम गुड़ लिया है, जैसे मेरे कप में एक कप हो रहा था तो उससे हाफ़ कप मैंने इसमें पानी डाला है। मेज़रमेंट एक कप अगर है तो गुड़ तो आप हाफ़ कप पानी लेंगे। ये देखिए, ये सोंठ का पाउडर मैंने बना लिया है। सोंठ का पाउडर को मैंने अच्छा सा पीस के उसे छान ली हूँ। छानने के बाद इसे मैं साइड में रख दी हूँ। देखिए, मैं देख रही हूँ एक तार की चाशनी हुई कि नहीं, एक तार की चाशनी, तब ये लड्डू अच्छा सा बंधेगा। बिल्कुल अगर तार चाशनी नहीं निकलेगा तो लड्डू अच्छे से बंधेगा नहीं और ख़राब होने का भी डर है, इसलिए चाशनी को थोड़ा सा ध्यान से देखिए। एक तार की चाशनी लगभग लगभग हो गई है। मैं उसमें डाल रही हूँ बेसन। अब डाली हूँ सोंठ, सोंठ का पाउडर थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ पोपी सीड, खसखस का पाउडर, खसखस डाली हूँ। अब तिल डाल रही हूँ। अब जितने हम लोगों ने ड्राई फ्रूट जो भी हम लोग मखाना और पीनट्स को फ्राई किया, जो दरदरा हम लोगों ने पीस के रखा था, उसे जितने सामान थे सब इसमें मिक्स कर देंगे। सभी को अच्छा से मिक्स करके फ्लेम को मैं एकदम लो रखी हूँ। इसे अच्छा सा फ्राई कर लेंगे तब तक कि चाशनी अच्छा से इसमें मिक्स ना हो जाए। मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। गुड़ की मात्रा आप अपने हिसाब से अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा रख सकते हैं। मैं डेढ़ सौ ग्राम ली हूँ गुड़, आप दो सौ ग्राम भी ले सकते हैं। देखिए अच्छा सा मिक्स हो चुका है चाशनी में। थोड़ा सा मैं बचा दी थी, उसे भी मैंने इसमें ऐड कर ली हूँ। अब देखिए सबको मैं एक परात में निकाल दे रही हूँ और इसे हल्का कुनकुना गर्म में ही इसे आप लड्डू बनाएंगे। अगर आपको ज़्यादा घी पसंद हो तो आप इस स्टेज में आप घी ऐड कर सकते हैं। और देखिए बहुत आसानी से ये लड्डू बन जा रहा है, आप देख सकते हैं। सभी को मैं ऐसे लड्डू बना लूँगी। ये लड्डू बहुत ही फ़ायदेमंद है। ठंड में आप डेली एक एक ठो खाइए, आपको बहुत ही फ़ायदा करेगा।
किसी को जोड़ों के दर्द, कमर के दर्द है, उसमें ये बहुत ही फ़ायदा करेगा ये लड्डू। रेसिपी को इसी मेज़रमेंट से आप बनाइए। अगर इसमें आपको और भी कुछ ऐड करना है तो आप कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट ऐड करना है आपको, जो भी है इसमें ऐड करना है आप कर सकते हैं। देखिए अब ये लड्डू बन के इतना सारा निकला है। देखिए अच्छा सा बंद भी गया है और बहुत ही फ़ायदेमंद और बहुत ही टेस्टी ये ठंड के दिनों के लिए लड्डू है। मेज़रमेंट इसी हिसाब से रख के आप ज़रूर इस रेसिपी को बनाइएगा। चलिए आगे के मैं और कोई रेसिपी के साथ आप लोगों से फिर मिलती हूँ।
Thank you, take care, bye bye.